दोस्तों बॉलिड सुपरिश्टा रणवीर कपूर को बुधभार की दिन एडी ने समन जारी किया है रणवीर को 6 अक्टूबर को पुछतास के लिए पेस होना होगा मामला एक ओनले गैमिंग कंपनी से जुड़ा हुआ है मिज़े रणवीर कपूर ने एक ओनलेन गैमिंग एप का प्रमोशन किया था जिसके बतले में कैस मनी ली थी इसी मामले को लेकर रणवीर कपूर के मुस्किले आप बढ़ती नजर आ रही है एडी ने 6 अक्टूबर को उन्हें पेस होने का आदेस जारी किया है बतादी कि यहाँ पहली बार नहीं है जब रणवीर कपूर को किसी मामले में पुछतास के लिए बुलाया गया है इससे पहले भी कई बार रणवीर कपूर इस तरह के मामलों में सुर्क्या मटोर चुके है रडवीर कपूर को साल 2012 में भी राजिस्थान में कोट में पेश होने का समझ जारी किया गया था साल 2012 में रडवीर कपूर अपनी फिल्म ये जवानी है दिवानी की शूटिंग के लिए उदैपूर में थे इसी दोरान उन पर एक मामला दर्ज हुआ था जिस पर रडवीर कपूर पर सेयर पीसी सेक्शन 153 के तहत मामला दर्ज किया गया था रडवीर कपूर पर पबलिक प्लेस पर श्मोकिंग करने का आरूप लगा था इस मामले को लेकर भी कोट ने जुलाई 2012 में समझ जारी कर कोट में पेस होने का आदेज दिया था अब एक बार फिर रडवीर कपूर की मुस्किने बढ़ती हुई निज़र आ रही है एडी ने सौरप चंद्राकर और रवी उत्पल नाम की सक्स पर 5000 रुपए मनी लांडरिंग मामले को लेकर जहां शुरू की थी दोनों लोगों पर दुबई से ऑनलेन बैटिंग एप की जरिये मनी लांडरिंग का आरूप है इस मामले में जब एडी ने जाच करना शुरू की तो बॉलिड सितारों के नाम आना शुरू हो गया शौरप चंद्राकर ने इस साल फरोरी महिने में दुबई में शादी की थी बतादे हैं इस शादी में कथी तोर पर 200 करोड रुपए खर्च किये गये थे शादी में बॉलिड सितारों ने भी प्रदर्शन किया था इन सितारों में टाइगर शौफ क्रिती खर्वंदा कृष्ण अभिसेग शुक्मिंदर शी भार्टे शी भाग्यश्री विसाल ददलानी अली असरफ रात्वतिय अली खान निहा ककर नुसरत भरूच और सनी लियो और ऐसी अपजिट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद